नमस्कार दोस्तों, मैं कुणाल कालरा आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Virgo man, Virgo ascendant man marriage and married life कि अगर आप Virgo ascendant है, अगर आप पुरुष हैं तो Virgo ascendant है या आपका पार्टनर Virgo ascendant है और वो मैन है, तो क्या होगा उसका नेचर, कैसी होगी उसकी मैरिज और मैरिड लाइफ, किन किन असेंडेंट्स के साथ वो कंफर्टेबल होगा, कौन कौन से असेंडेंट्स के साथ उसको प्रॉब्लम आएगी, कैसा होगा उस मतलब बिहेवियर मैरिज और मैरिड लाइफ का, ये क्वेश्चन है। तो इसके ऊपर आज हम इसी वीडियो के अंदर बात करेंगे डिटेल के अंदर। सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले मैं आपको यही कहूँगा कि जो भी मैं इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ उसके जज पे, उसके बेस पे कभी भी अपने पार्टनर को हंड्रेड परसेंट जज मत करना, क्योंकि मैं सिर्फ असेंडेंट की बात कर रहा हूँ और मैं कौन हूँ, एक नॉर्मल एस्ट्रोलॉजर जो एस्ट्रोलॉजर जो एक अपनी कैलकुलेशन और कह सकते हैं जो अपनी इंफॉर्मेशन, जो नॉलेज है उसके बेस पे कर रहा है। मेरी नॉलेज गलत भी हो सकती है, तो अगर आप ये बोलें कि मेरी नॉलेज के बेस पे आप कह रहे हैं नहीं सामने वाला ऐसा, देखिए कमेंट्स आते हैं मेरे पास, मिक्स आते हैं, जिसमें मैक्सिमम मैं देखता हूँ कि 80-90% पॉजिटिव होते हैं, मगर 10% डिसएग्री भी तो होते हैं, 20% डिसएग्री भी तो होते हैं। तो डिसएग्री का मतलब यही है कि कहीं ना कहीं मेरी नॉलेज में कमी है। तो मेरी नॉलेज में कमी है तो मैं यही कहूँगा इसके बेस पे बिल्कुल जज मत करना। क्यों? क्योंकि ये जो इन्फॉर्मेशन है सिर्फ असेंडेंट बेस पे है, न्यूमरोलॉजी बेस पे नहीं है, बर्थ टाइम बेस पे जो थोड़ी और एक्यूरेसी होती है नहीं है, आपकी पेरेंटल जो आपको गाइडेंस देते हैं, जो आपके पेरेंट्स होते हैं उनके सारे प्रिंट्स होते हैं ना, वो सारे आपके हाथों में होते हैं, वो वो भी इंफॉर्मेशन आपको, मतलब ये सारी चीज़ें मिलके एक नेचर बनाती है इंसान का, ठीक है। तो अभी ज़्यादा बेकार की बातें ना करते हुए हम सीधा उस पर आते हैं, मुद्दे पे आते हैं कि हम बात करेंगे Virgo man, Virgo ascendant man कैसा होता है और उसकी मैरिज और मैरिड लाइफ कैसी रहेगी। देखिए, आपको सबसे पहले समझने की ज़रूरत है Virgo man किस तरह का होता है। Virgo man का मतलब हो गया कि वर्गो जो साइन हो गया ना, ये मरकरी का साइन है। इंटेलिजेंस तो बहुत है, इंटेलिजेंस मरकरी स्ट्रांग है तो इंटेलिजेंस है। इसका ये मतलब है अब मरकरी कहीं भी बैठा हो, नेगेटिव रिजल्ट्स दे रहा है, पॉजिटिव दे रहा है, ये एक सेपरेट मैटर है, बट ये बात माननी पड़ेगी कि मरकरी उसके साथ जुड़ा हुआ है, तो इसका मतलब इंटेलिजेंस तो उसके पास है, कहीं ना कहीं व्यापार क्षमता उसके पास है। अगर इंटेलिजेंस नहीं है, व्यापार क्षमता है, पैसे से कोई रिलेटेड, बिजनेस से कोई रिलेटेड, कम्युनिकेशन से कुछ रिलेटेड, कहीं ना कहीं उसके साथ एक इशू है, ठीक है ना। अगर नेगेटिव हो तो नर्व से रिलेटेड भी होता है, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो हमने ये देखना कि मरकरी का उसका इन्वॉल्वमेंट है। अब मरकरी का इन्वॉल्वमेंट है तो इंटेलिजेंस आ गई, मगर प्रॉब्लम ये है कि ये जो जातक होगा ये कोशिश करेगा सारा काम खुद करने की। ये पॉजिटिव भी है और नेगेटिव भी है। नेगेटिव इस सेंस में है कि ग्रोथ जब भी हमें चाहिए होती है ना, तो हमें काम करना नहीं करवाना आना चाहिए, मैं ये मानता हूँ। लियोज इसमें बेस्ट है, लियो कई टीम पाल सकते हैं और आगे ग्रो कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें उसमें मैटर करती हैं। मगर वर्गो जो होता है इनके बहुत कम चांसेस हैं कि ये टीम पालेंगे। अगर टीम पालेंगे तो उसको खुद ऑपरेट करेंगे, तो उसमें ना जब हम मैक्सिमम काम खुद करने की कोशिश करते हैं या हम मैक्सिमम काम में इन्वॉल्व होते हैं ना, तो ये समझ लीजिए कि हमारी जो रीच होती है वो ऑटोमेटिकली कम हो जाती है। अब ये तो हो गया काम के विषय में कि किस तरह उसका नेचर होता है, उसने प्रॉब्लम से अकेले ही लड़ना है, हर प्रॉब्लम को अकेले ही डील करना है कि यार मैं कर लूँगा, मैं सजेशन ले लूँगा, बट हेल्प के हेल्प मतलब फाइनेंस ले लूँगा, हेल्प के चांसेस कम है। मतलब यह साथ जुड़ने के कि आओ जी मेरे साथ चलो, हम मिल के मतलब कुछ बड़ा करते हैं, वो चांसेस कम है। मेरे को आप पैसे दे दो, फाइनेंस दे दो, उधार दे दो, पार्टनरशिप ले लो, मगर मैं मिल के चलना ना, वो थोड़ा सा एक प्रॉब्लम आपको वर्गों में देखने को मिलेगी। अच्छी बात भी और बुरी भी है कि आदमी किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, डिपेंडेंसी का नेचर नहीं है ना कि मैंने किसी पे डिपेंड नहीं होना। मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं किसी पे डिपेंड हूँ, किसी पे बोझ बनूँ, तो ये एक अच्छी बात है। अब इसको ये समझना पड़ेगा virgo man को कि भैया शादी जो होती है वो दो लोगों में होती है, तो एक तो दूसरे पे डिपेंड होगा ही होगा, प्रॉब्लम आएगी तो एक तो दूसरे पे डिपेंड होगा, आप नहीं हो रहे हो तो वो होगा, और आपको भी होना पड़ेगा क्योंकि ये गाड़ी के दो पहिए हैं, चलेंगे नहीं, एक नहीं चलाएगा, एक चला ही नहीं सकता। तो वो अकेला चलाने की कोशिश जब भी करेगा वो डिस्टर्ब रहेगा, वो डिस्टर्ब रहेगा। प्रॉब्लम्स, अच्छा वाइफ उसकी कैसी भी हो जाए, अब वाइफ अगर मान लीजिए उसकी ऐसी है जो ज़्यादा मतलब सिखलाई देने वाली है, वैसे तो सारी होती हैं, मगर फिर भी अगर कोई ऐसी है जिसका मतलब ये समझ लीजिए डेस्टिनी थ्री है, अगर डेस्टिनी थ्री है तो ये समझ लीजिए कि वो ऑटोमेटिकली ज़्यादा समझाने वाली होगी, मतलब ज़्यादा ज्ञान देने वाली होगी, हर बात पे समझाना, हर बात पे लेक्चर और टीचर मतलब साथ खड़ी है, तो ये प्रॉब्लम क्रिएट होगी इनके लिए। फिर ये क्या होगा कि एक्चुअली इन्होंने जल्दी तो किसी प्रॉब्लम पे एक्ट करना नहीं है। आप इनको बताओगे ये आपके प्रॉब्लम आ गई है, इसको ठीक करो, करते हैं करते हैं करते हैं, जल्दी नहीं करेंगे, फिर करेंगे काफ़ी लेट, फिर जब करेंगे तो फिर उसको पूरा जड़ से ख़त्म करेंगे। एक चीज़ इनके पार्टनर को समझने की ज़रूरत है जो मैं कह रहा हूँ, इसको ध्यान से समझेगा, he is a man of words. अगर उसने कमिटमेंट कर दिया है तो वो अकेला ही पहाड़ तोड़ सकता है। तो इनकी वाइफ जो इनके पार्टनर है, ये मैरिड लाइफ में इनके बहुत प्लस पॉइंट है कि ये बेकार की नहीं छोड़ेंगे। अगर इन्होंने कह दिया कि मेरी लिमिट इतनी है कि मैं मान लीजिए अपनी लाइफ में एक करोड़ कमा पाऊंगा, कुछ भी एक अमाउंट हो गया, तो ये कह रहे हैं तो उस एक करोड़ तक पहुंचने के लिए ये अपने हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स लगाएंगे। पहुंच पाए या नहीं पाए वो अलग बात है, it's डेस्टिनी, मगर एफर्ट्स आप बोलो कि नहीं लगाए वो पूरे ही लगाएंगे, और ज़्यादातर नाइन्टी परसेंट चांसेस है कि ये सक्सीड कर जाते हैं। मरकरी है ना इनका, बहुत स्ट्रॉन्ग मरकरी है, तो अगर इनके पार्टनर को इन चीज़ों से रिलेटेड प्रॉब्लम आएगी तो वो कंफर्म है आएगी, वो कंफर्म है आएगी कि पार्टनर ने कहना जी ये रह गया, जी आपने वो नहीं किया, ऐसे नहीं किया, तो मतलब मैन की बात कर रहा हूँ, शुक्र है कि ये वुमेन नहीं है, कि वुमेन होती तब भी वो काफ़ी घर को अकेले संभालती।
वुमन के बारे में जब बात करूंगा ना तो थोड़ा सा और क्लियर हो जाएगा आपको। अब प्रॉब्लम कहाँ आएगी, अगर इसके मरकरी का कनेक्शन कहीं सिक्स्थ, एट्थ और टेंथ हाउस के साथ है, ट्वेल्थ हाउस के साथ है, तो इसके साथ प्रॉब्लम बनी रहेगी। मगर अब उस प्रॉब्लम के साथ अगर कुछ अच्छे कॉम्बिनेशंस भी हैं तो ये समझ लीजिए पर हॉरोस्कोप बेसिस होता है, मैं आप लोगों को कंफ्यूज नहीं करूंगा, ये हॉरोस्कोप बेसिस होता है। तो ये समझ लीजिए विनिंग कॉम्बिनेशन हुए तो वही ट्रबल शूटिंग में पैसा ही पैसा, ग्रोथ ही ग्रोथ। वही विनिंग कॉम्बिनेशन नहीं है तो प्रॉब्लम। तो ये पर्सनल हॉरोस्कोप पे डिपेंड होता है, इसलिए आप ये मत सोचिए। मगर ये मैं कह रहा हूँ कि जो मैं लाइन कह रहा हूँ कि that he mostly 90% he is a man of words. अब साइन कौन से इनके साथ कौन से असेंडेंट ठीक रहते हैं, अब आप समझ लीजिए ये मिट्टी है, अर्थ है, अर्थ एलिमेंट है इनके अंदर बहुत ज़्यादा, अर्धी लोग होते हैं कि अपनी बात पे टिके रहना, तो अर्ध हुई। अब इनके साथ वाटरी होंगे तो वाटरी को बड़ा अच्छा कंट्रोल कर लेंगे, वाटरी को इनसे अच्छा कोई कंट्रोल ही नहीं कर सकता। मैंने पीछे फायर के बारे में बताया था, फायर से ऊपर रहेंगे ये। तो जितने भी वाटरी साइन है समझ लीजिए आपके कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, तो उनके लिए ये एक अच्छा जिसे हम कहते हैं कि कॉम्बिनेशन है। बट अगर वाटरी साइंस की कुंडली स्ट्रांग हुई, हम अभी बाकी कॉम्बिनेशंस की बात नहीं कर रहे हैं, वाटरी साइन की कुंडली स्ट्रांग हुई तो फिर वो बन जाएगा दलदल। मिट्टी में पानी ज़्यादा हो जाए तो क्या बन जाता है, दलदल, अनस्टेबिलिटी। फिर बेचारा ये वर्गो जो होगा ना ये नाचेगा, तो समझ नहीं आया ये फिसल गया। आप लॉजिक इसके बिहाइंड समझ लीजिए। मगर अगर ये Virgo ascendant स्ट्रांग है, उसकी कुंडली बहुत स्ट्रांग है, तो फिर पानी जितना भी आए ये एब्जॉर्ब कर लेगा, फिर फर्टिलिटी बढ़ेगी। तो ये सारी चीज़ें आपको अगर समझ आ रही होंगी तो मैं शायद समझा पा रहा हूँ। ये साइंस इनके लिए वाटरी ठीक है, एरी साइंस भी ठीक है, एयर भी ठीक है, फायर नहीं, फायर और इसका कोई मैच नहीं है। फायर इस पर जो चलाएगा तो वो थोड़ी सी गड़बड़ी होएगी, जैसे आ, अपना मार्स का हो गया, एरीज, लियो, सेजिटेरियस, तो ये तीनों के साथ जिसे हम कहते हैं कि थोड़ा बहुत गड़बड़ रहेगी क्योंकि वो जल्दी वाले हैं। वाटर भी बड़ी जल्दी वाले हैं, वाटर भी मोशंस यूं फ्लक्चुएट होंगे ऊपर नीचे, मगर वाटर को ना ज़्यादातर मैंने देखा है कि ये हैंडल कर लेते हैं। फायर का क्या है कि फायर की चल नहीं पाती, फायर आग आपको देखा कि मिट्टी में आग लगा नहीं पाती है, तो वो चलती नहीं है, तो वो मैनेज करने की कोशिश करती है तो थोड़ी सी डिस्टर्बेंस क्रिएट कहीं ना कहीं होती है।
तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी इस virgo man के अंदर। अब इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, मतलब अगर आपके क्वेश्चंस होंगे तो उसके ऊपर मैं फिर बता सकता हूँ। तो आप कमेंट सेक्शन में अगर करते हैं तो मैं उसके ऊपर कोशिश करता हूँ कि वीडियो के अंदर वो क्वेश्चन लेके, पर्सनल हॉरोस्कोप मैं नहीं ले पाता हूँ क्योंकि आप पर्सनल हॉरोस्कोप का डाल के भेजते हैं, इसके बारे में बताएं, वो ज़्यादातर नहीं बता पाता क्योंकि बाकी लोग नहीं सुनना चाहेंगे। मुझे बनाने में कोई दिक्कत नहीं है, मैं रोज़ एक वीडियो डाल दूंगा जिसमें पर्सनल हॉरोस्कोप होगी, मगर वो मोनोटनस लगता है। पर्सनल हॉरोस्कोप अगर मेरी डिस्कस डिस्कशन हो रही है तो बाकी लोग क्यों देखेंगे? बाकी वो लोग देखेंगे जिन्होंने स्टडी करनी है। तो मेरे पास स्टडी करने वाले क्लाइंट है नहीं, क्योंकि मेरी स्टडी मैं मतलब करवाता भी नहीं हूँ। बहुत बार मेरे पास मैसेज आते हैं कि आप इसकी टीचिंग करो या कोचिंग करो, मैं नहीं करा सकता क्योंकि टीचर का एक सिस्टम होता है, मेरा कोई सिस्टम नहीं है। मेरा कोई सिस्टम नहीं है, मैं कभी भी आ जाऊंगा कभी भी चला जाऊंगा, तो एक फिक्स पैटर्न नहीं है, मैं फिक्स पैटर्न से कहीं जा नहीं पाता। अगर कोई रूटीन से मुझे जाना है ना, अगर मैं इस के हफ्ते दस दिन लगातार जाना है, नहीं, मेरा कोई फिक्स पैटर्न नहीं है। जाऊंगा मगर पैटर्न फिक्स नहीं है। तो ये मेरी हॉरोस्कोप के अंदर है। तो इसलिए मैं आपसे कहूँगा कुछ नहीं समझ आया तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, कुछ पूछना है तो आप कमेंट कर सकते हैं, तो मैं कोशिश करूँगा, जवाब मेरे पास होगा, मेरी नॉलेज में होगा तो मैं ज़रूर दूंगा। आशा करता हूँ दी गई जानकारी ठीक लगी होगी। जल्दी मिलता है एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।